बड़ी मुश्किलों से हम पहुँचे हैं। लोग कहते हैं कि बड़ा आसान है चलना, लेकिन मैं कहता हूँ भाई बड़ा मुश्किल है। तो गाइस गुड मॉर्निंग, और ये अगले सुबह की वीडियो, क्योंकि हम देर रात करीब एक बजे अर्धकुंवारी पे रुके थे और बहुत ज़्यादा थक चुके थे, अंधेरा हो चुका था। और उसके बाद फिर हमने कुछ कंबल वगैरह लिए और फिर हम सो गए। जैसे आप देख सकते हैं सब लोग इस तरीके से सोए हुए हैं पूरी जगह। और अभी सुबह का टाइम है, छः बजे हुए, और अभी हम निकलेंगे वैष्णो माता के मेन मंदिर की तरफ। तो अभी हमें चलना है क्योंकि सर्दी बहुत ज़्यादा है और सुबह सुबह तेज तेज़ हवाएं चल रही थी, पूछो ही मत। और फिर हमें शिवांगी को गर्म कपड़े पहनाने पड़े। और अभी हम चलते हैं। भीड़ बहुत ज़्यादा है, लोग बहुत ज़्यादा है यहाँ पे। बता चलूँ मैं आपको, ये गुफा टाइप है।
ऐसी जीत अब चाहे जिंदगी, ऐसी जीत अब चाहे जिंदगी है।
जी नींद आ रही बेटा बेबी।
भीनी भीनी सी है जो रातें रातें जो तेरी बातों पे बातें बढ़ाए ना।
दोस्तों यहाँ पर सोने का अपना अलग ही मज़ा था। जैसे ही हम रात में सोए तो कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन रात में तूफान चलने लगा और ठंडी ठंडी हवाएं चलने लगी।
हाँ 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 हाँ।
ये है सुबह का नज़ारा और आप देख सकते हैं ये है katra शहर। कितना छोटा सा और कितना प्यारा, कितना सुंदर दिख रहा है। ये मैंने ऊपर से वीडियो बनाया था, जब हम काफ़ी हाइट पे थे तब मैंने वीडियो शूट किया था।
ऊंचा है भवन ऊंचा मंदिर।
और ये जो आप ये छोटी सी एक पहाड़ी देख रहे हैं, इस पर एक नक्शा बना हुआ है। नक्शा क्या इस तरीके से बना हुआ है कि vaishno Devi माता का कैसा रास्ता है, और ये बहुत छोटा सा बनाया हुआ है। इसको आप सिर्फ देख सकते हैं, इसको आप टच नहीं कर सकते।
तो आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा लोग यहाँ पे सोए हुए हैं। और हम भी इसी तरीके से कुछ ब्लैंकेट हमने किराए पर लिए थे क्योंकि सर्दी बहुत ज़्यादा और बारिश वगैरह भी हो जाती है। लेकिन बारिश तो ही नहीं, लेकिन हवाएं बहुत तेज़ चली। और सुबह का मौसम और मॉर्निंग में देखे कैसे पहाड़ वगैरह, और यहाँ पे हर जगह लोग ही लोग हैं, हर जगह देख सकते हैं। अभी आपको आगे का व्यू दिखाएंगे। ये अर्धकुंवारी है और यहाँ पे एक गुफा है, क्योंकि इसमें यहाँ पे नंबर नहीं लगता, बहुत ज़्यादा भीड़ रहती है। अभी हम जाएंगे वैष्णो माता के मेन मंदिर की तरफ, क्योंकि वहाँ पे भी कितनी ज़्यादा चढ़ाई है, वो चढ़ाई पूरी करेंगे। तो चलते हैं।
एक तू ही भरोसा, एक तू ही सहारा।
सुबह जैसे ही हम चले तो थोड़ी ठंड थी, तो चलने में कोई दिक्कत नहीं थी, क्योंकि गर्मी होती तो गर्मी में बड़ी दिक्कत होती थी चलने में। तो बहुत ही मतलब अच्छा मौसम हो रहा था चलने के लिए। और जब भी आप वैष्णो माता की यात्रा करें तो आप इन बंदरों से बच के रहें। ये यहाँ पे लंगूर बंदर बहुत ज़्यादा है। अगर आपके हाथ में बोतल है, फ़ोन है या कुछ भी आपके हाथ में है तो वो छीनने की कोशिश करते हैं।
अब की कमी जरा है, हर चीज खास है, अब है जो है वो समा है, तुम रह सकी तो रबा है, अब है जो है वो समा है, तुम रह सके।
vlog करना है मुझे, vlog करना है। Vlog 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 vlog.
जैसे हम धीरे धीरे चढ़ रहे थे तो हमारे सामने कुछ हिरन के बच्चे आए, वो भी बहुत ही हाइट पे थे, तो मैंने उनकी वीडियो बना ली। और यहाँ से सुबह का नज़ारा पहाड़ों का आप देख सकते हैं, कितना अच्छा व्यू आ रहा है। यहाँ पे लोग फ़ोटो खिंचवाते हैं, वीडियो शूट करते हैं। और बस थोड़ी दूर पर ही हमारी मंजिल है, यानी vaishno Devi माता का मंदिर। तो मैंने छोटा सा वीडियो बनाया था हिरण का, अगर आप देख पा रहे होंगे।
और ये देखो शिवांगी पहली बार चली, जब पूरी यात्रा होगी तब चली ये। इसने रोला दी हम सारे, गोदी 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 गोदी।
वैसे शिवांगी ने हमें बड़ा परेशान किया, मतलब इसको ना हम गोद में उठा के घूमते रहे, कभी प्रतिभा, कभी मैं, कभी इसकी बुआ, कभी कोई कभी कोई। परेशान इसने इतना किया बहुत ज़्यादा। तो हमने यहाँ पे छोटी मोटी रील्स भी बनाई।
भीनी भीनी सी है जो रातें रातें जो तेरी बातों पे बातें बताए ना, खामोशी सहना ये नहीं।
देखो बेटा, देखो देखो यहाँ देखो, फोन में फोन में फोन में देखो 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 जल्दी।
और यहाँ हेलीकॉप्टर पे भी लोग यात्रा करते हैं, जो आप देख पा रहे होंगे।
अभी हमने मंगाए हैं कढ़ी चावल और राजमा चावल और टूट पड़े सारे।
और शिवांगू ने भी अपने हाथ से खाने की कोशिश करी और इसने अच्छी तरीके से खा भी ली, क्योंकि इसको अपने हाथ से ही खाना था। और आपको ये बहुत ही नज़दीक दिख रहा होगा, लेकिन पहाड़ी घूमते घूमते काफ़ी दूर रह जाती है। ये देखो कैसे कैसी पहाड़ी है, मतलब इस तरीके से रास्ते बनाए हुए हैं कि रास्ते के ऊपर ही बिल्कुल पहाड़ी है। तो मैंने थोड़ा सा इसका वीडियो भी शूट किया था। और यहाँ पे ना नोटिफिकेशन लिखे हुए हैं, लाइंस लिखे हुए हैं कि कृपया तेज़ी से चले, आपके ऊपर पत्थर गिर सकते हैं। और मतलब पत्थर गिरते भी हैं, जो अक्सर हम न्यूज़ में देखते हैं या वीडियोज़ में देखते हैं, और ऊपर जाली लगी हुई है, उन पर पत्थर अटके रहते हैं। तो यहाँ पर बहुत रिस्क भी रहता है।
और गाइस फाइनली हम आ चुके हैं, अभी शाम से चले हुए हैं और अभी अभी टाइम हुआ है करीब ग्यारह बजे हुए हैं। तो अब अभी हम फाइनली पहुंच चुके हैं। आप देख सकते हैं इन बड़ी बड़ी पहाड़ियों के बीच vaishno Devi माता के मंदिर देख सकते हैं, सामने बिल्कुल आपको दिख रहा होगा।
बड़ी मुश्किलों से हम पहुंचे हैं। लोग कहते हैं कि बड़ा आसान है चलना, लेकिन मैं कहता हूँ भाई बड़ा मुश्किल है। अगर एक्सपीरियंस नहीं है थोड़ा बहुत चलने का तो पहले एक्सपीरियंस कीजिए, अपना सांस सदाइए, थोड़ा बहुत रोज चला कीजिए। और देख सकते हैं ये उड़न खटोला, अगर आप इसमें जाना चाहते हैं तो इसमें भी जा सकते हैं। और बिल्कुल पीछे आप देख सकते हैं, बिल्कुल पीछे हमारे vaishno Devi माता मंदिर। तो भाई आप देख सकते हैं दर्शन करने के लिए बहुत लंबी भीड़ है, बहुत लंबी लाइन है। अगर लाइन में लगेंगे तो करीब कम कम से कम भी तीन चार घंटे हमें लगेंगे, लेकिन हम जाएंगे वी I P पास के थ्रू। तो इसके लिए हमने ऑलरेडी पहले ही वी I P पास बनवा के रखा है कि इसकी जिसकी वजह से हमें लाइन में खड़ा ना होना पड़े और हम डायरेक्टली जाएंगे, प्रसाद चढ़ाएंगे। वैसे भीड़ आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा भीड़ है, देख सकते हैं आप कितने ज़्यादा जो है यहाँ पे श्रद्धालु है, पता नहीं कहाँ कहाँ से आए हैं। और जो है अभी हम एंट्री करेंगे, देख सकते हैं सिक्योरिटी वगैरह और कितनी लंबी लाइन है। और हमें जाना है वहाँ पे, बिल्कुल वहाँ पे उस मंदिर में। अभी बस हमें वी I P line को देखना है, नहीं तो हमें घंटों लाइन में खड़ा रहना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम लेने जाएंगे प्रसाद। और आप देख सकते हैं कितनी लंबी लाइन है, बहुत सारी लंबी लाइन है, देख सकते हैं। देखा कि यार पहले हम प्रसाद लेते हैं, उसके बाद अपना vlog हम कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि वी I P line का हमें देखना है। अभी हम यहाँ से लेंगे प्रसाद इस दुकान से, उसके बाद जो हमें प्रसाद चढ़ाना है, जो लेना है वो हम यहाँ से ले लेंगे। प्रसाद हमने ले लिया जो हमें प्रसाद चढ़ाना है। और भीड़ देखिए आप कहाँ तक लाइन है, वो वहाँ तक बिल्कुल मंदिर तक लाइन है, वहाँ तक बहुत लंबी सारी, हजारों लाखों लोग खड़े होंगे लाइन में। लोकल रूम, क्योंकि यहाँ अपना जितना सारा सामान है वो आपको जमा कराना होता है, क्योंकि आप मंदिर में कुछ नहीं ले जा सकते, तो सारी चीजें आपको यहाँ पे जमा करानी है। आप याद रखें कभी भी आए तो अपने सामान को यहाँ सबमिट कर दे। तो गाइस फाइनली हमने vaishno Devi माता पे प्रसाद चढ़ा दिए। अभी हम जाएंगे भैरव माता के मंदिर, जो कि थोड़ा उससे, हाँ भैरव बाबा के मंदिर जो थोड़ा सा मतलब हटके हैं vaishno Devi के मंदिर से। तो अभी हम उस पर जाएंगे और उसका vlog हम आपको दिखाएंगे। तो vlog अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी और नए इंटरेस्टिंग vlog के साथ, तब तक के लिए जय हिंद। तो अभी हम प्रसाद चढ़ाने के बाद एग्जिट कर रहे हैं।